परिचय। आप अपनी मम्मी के साथ बाज़ार जाते हैं। वह बावन दशमलव पिचानवे रुपए मूल्य वाली केचप की बोतल, सत्तासी दशमलव पचास मूल्य वाला जूस और बत्तीस दशमलव पचास मूल्य वाला अचार खरीदना चाहती हैं। क्या आपने देखा कि सभी चीज़ों का मूल्य दशमलव वाली संख्या में है? आपकी मम्मी को दुकानदार को कुल कितने रुपए देने होंगे? यह ज्ञात करने के लिए आपको तीनों दशमलव वाली संख्याओं का योग करना होगा। इस पाठ में आप दशमलव वाली संख्याओं का योग व व्यवकलन सीखेंगे और उनके दैनिक जीवन में अनुप्रयोग के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। रुपयों पैसों को दशमलव में व्यक्त करना, लंबाई को दशमलव में व्यक्त करना, भार को दशमलव में व्यक्त करना, दो दशमलव वाली संख्याओं का योग करना, दशमलव वाली संख्याओं को घटाना, दशमलव का अनुप्रयोग। रुपयों पैसों को दशमलव अंकन पद्धति के उपयोग द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। यह सार्वज्ञान है कि एक रुपए में सौ पैसे होते हैं। इसका अर्थ है कि एक पैसा एक रुपए का एक सौवां भाग है। हम जानते हैं कि एक बटे सौवें भाग को हम दशमलव अंकन पद्धति में दशमलव शून्य एक के रूप में लिख सकते हैं। आइए अब हम 435 पैसे लिखने के लिए दशमलव अंकन पद्धति का उपयोग करें। 435 को 400 पैसे और 35 पैसे में विभाजित किया जा सकता है। 400 पैसे बराबर होते हैं चार रुपयों के। 35 पैसे बराबर होते हैं 35 बटे सौ, जो दशमलव तीन पाँच के बराबर है। इसलिए 435 पैसे बराबर हैं चार दशमलव तीन पाँच के। इसी प्रकार लंबाई को भी दशमलव में व्यक्त किया जा सकता है। हम जानते हैं कि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। इसका अर्थ है कि एक सेंटीमीटर एक मीटर का एक सौवां भाग होता है।
आइए अब हम 925 सेंटीमीटर को व्यक्त करने के लिए दशमलव अंकन पद्धति का उपयोग करें। 925 सेंटीमीटर को 900 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर के रूप में विभाजित किया जा सकता है। 900 सेंटीमीटर बराबर होता है 9 मीटर के। 25 सेंटीमीटर बराबर 25 बटे सौ मीटर, जो बराबर होता है दशमलव दो पाँच के। इसलिए 925 सेंटीमीटर बराबर हैं नौ दशमलव दो पाँच मीटर के। भार को भी दशमलव की सहायता से व्यक्त किया जा सकता है। आइए 4250 ग्राम को किलोग्राम में बदलें। 4250 ग्राम में 4 किलोग्राम और 250 ग्राम हैं। इसलिए 4250 ग्राम बराबर है चार दशमलव दो पाँच शून्य किलोग्राम के। हल सहित उदाहरण। आइए पैसों में व्यक्त की गई धनराशि को दशमलव का उपयोग करके रुपयों और पैसों में बदलें। 2375 पैसों को दशमलव का इस्तेमाल करके रुपयों और पैसों में व्यक्त करें। 2375 पैसे बराबर 2300 पैसे जमा पिछहत्तर पैसे, जो बराबर है तेईस रुपए और पिछहत्तर पैसे के। इसे तेईस रुपए जमा पिछहत्तर बटे सौ रुपए के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए उत्तर तेईस रुपए दशमलव सात पाँच है। आइए ग्राम में व्यक्त किए गए भार को दशमलव का उपयोग करते हुए किलोग्राम में बदलें। 7525 ग्राम को दशमलव का उपयोग करते हुए किलोग्राम में बदलें। 7525 ग्राम बराबर 7500 ग्राम जमा 25 ग्राम, जो बराबर है सात दशमलव पाँच किलोग्राम जमा 25 ग्राम के। इसे सात दशमलव पाँच किलोग्राम जमा 25 बटे एक हज़ार ग्राम के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए 7525 ग्राम बराबर सात दशमलव पाँच दो पाँच किलोग्राम है।
दशमलव वाली संख्याओं का योग। दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ना अन्य संख्याओं के जोड़ने के समान ही है। दी हुई संख्याओं को ऊपर नीचे इस प्रकार लिखें कि सभी संख्याओं के दशमलव ऊपर नीचे सीधी रेखा में हों। सबसे पहले दशमलव के बाद वाली संख्याओं को जोड़ें। सबसे दाईं ओर वाले अंक से शुरुआत करें। ऐसा करने के बाद यदि हासिल प्राप्त हो तो दशमलव पूर्ण संख्या वाले पक्ष में लाकर जोड़ें। आइए दो सौ तिरानवे दशमलव बहत्तर और छह सौ दो दशमलव सत्ताईस को जोड़ें। अंकों को उपरोक्त तालिका के अनुसार उनके स्थानीय मान के अनुसार लिखें। सामान्य जोड़ की भांति इसे जोड़ें। योगफल में दाईं ओर दो अंक छोड़कर दशमलव लगाएँ। हल सहित उदाहरण। आइए अब सात दशमलव तीन पाँच जमा आठ जमा पैंतालीस दशमलव चार को हल करने का प्रयास करें। हल सात दशमलव तीन पाँच पैंतालीस दशमलव चार और आठ असमान दशमलव वाली संख्याएँ हैं। उन्हें समान दशमलव वाली संख्याओं में बदलने की आवश्यकता है। पैंतालीस दशमलव चार को पैंतालीस दशमलव चार शून्य और आठ को आठ दशमलव शून्य शून्य के रूप में लिखें। अब उन्हें ऊपर नीचे लिखकर जोड़ें। हमें योगफल साठ दशमलव सात पाँच प्राप्त होता है। दशमलव वाली संख्याओं का व्यवकलन यानी घटाना। दशमलव वाली संख्याओं का घटाना भी अन्य संख्याओं के घटाने के समान ही है। बड़ी संख्या को सबसे ऊपर और उसके नीचे छोटी संख्या को इस प्रकार लिखें कि उनके दशमलव ऊपर नीचे सीधी रेखा में हों। पूरी संख्या को सामान्य नियम से घटाएँ और उत्तर में भी दशमलव उपरोक्त संख्याओं के ठीक नीचे ही लगाएँ। आइए आठ सौ उनहत्तर दशमलव सात नौ में से चार सौ उनतालीस दशमलव तीन दो को घटाएँ। अंकों को उपरोक्त तालिका के अनुसार उनके स्थानीय मान के अनुसार लिखें। संख्याओं को घटाने के सामान्य नियम के अनुसार घटाएँ।
हल सहित उदाहरण। छप्पन दशमलव तीन पाँच चार और आठ सौ छियानवे दशमलव दो चार असमान दशमलव वाली संख्याएँ हैं। पहले इन्हें समान दशमलव वाली संख्याओं में बदला जाना चाहिए। इसके बाद ही घटाने की प्रक्रिया पूरी की जा सकती है। छप्पन दशमलव तीन पाँच चार में दशमलव के बाद तीन अंक हैं, जबकि आठ सौ छियानवे दशमलव दो चार में दो अंक हैं। इसलिए आठ सौ छियानवे दशमलव दो चार को आठ सौ छियानवे दशमलव दो चार शून्य के रूप में लिखा जाना चाहिए। अब इन संख्याओं को घटाने के सामान्य नियम के अनुसार घटाएँ। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। दशमलव का उपयोग रुपयों पैसों को व्यक्त करने के लिए किया जा सकता है। सौ पैसे बराबर एक रुपया, इसलिए एक पैसा बराबर एक बटा सौ बराबर रुपए शून्य दशमलव शून्य एक के। दशमलव का उपयोग लंबाई व्यक्त करने के लिए किया जा सकता है। सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, इसलिए एक सेंटीमीटर बराबर एक बटा सौ मीटर बराबर शून्य दशमलव शून्य एक मीटर। दशमलव का उपयोग भार व्यक्त करने के लिए किया जा सकता है। एक हज़ार ग्राम बराबर एक किलोग्राम, इसलिए एक ग्राम बराबर एक बटा एक हज़ार किलोग्राम बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोग्राम के। दशमलव वाली संख्याओं का योग व व्यवकलन उन्हें समान दशमलव वाली संख्याओं में बदलने के बाद किया जाता है।